मेरी प्यारी माता भेहनों और मेरे प्यारे भाईयों मैं आज आपको बताऊंगा दो लौंग से दो लौंग से कैसे किसी दो लोगों को एक दूसरे से अलग किया जाता है जी हाँ दोस्तों असलाव अलेकुम नमशकार मेरा नाम मुहिन खान और मैं सभी प्यारी प्यारी माता भेहनों का और प्यारे भाईयों का इस चैनल के अंदर बहुत बहुत इस्तक्बाल करता हूँ दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा लौंग से दो लोगों को हमेशा के लिए एक दूसरे से कैसे अलग किया जाता है दोस्तों जैसे कि आप जानते हो जब आपका प्रेमी या आपकी प्रेमी का आपका पती या फिर आपका कोई पार्टनर आपका लवर पार्टनर पती पतनी कोई भी जब आपसे दूर हो जाते हैं और आपसे दूर होकर किसी दूसरे से बाचित करने लग जाते हैं किसी दूसरे के अफैर में पढ़ जाते हैं तो उस इनसान को इतना दर्द होता हुआ कि उसका दर्द से वही समझ सकता है कि उसका प्रेमी उसका पार्टनर किसी दूसरे के पास जाकर के वो उससे बात करता है उसके अफेर में बंद गया है और जब ऐसा होता है तो वो इनसान गलत तरीकों से गलत नशे में पढ़ जाता है शराब में पढ़ जाता है बहुत सारी ऐसी गलत चीजों की शंगत में आ जाता है जिससे वो अपनी जिन्द की पूरी खराब कर लेता है जिससे सोसाइड करना, सराब पीना, नशे करना बहुत सार यसी गलत संगतों में पढ़ जाता है तो दोस्तों आपको अगर आपकी साथ भी ऐसा हुआ है तो आपको ऐसा नहीं करना है मैं आपको एक ऐसा आसान तरीका बता रहा हूँ जिससे आप हमेशा के लिए दो लोगों को एक दूसरे से अलग कर सकते है जी हाँ अब दो लोगों को एक दूसरे से अलग करने का मतलब यह नहीं आपको जैसे आपका प्रेमी है, आपकी पार्टनर है कोई भी आपका प्रेमी प्रेमी का गल्फरेंड बॉइफरेंड पत्री पत्री अगर उनका रिस्ता किसी भारवाले इंसान से हो गया है और वो उसके अफेर में चले गया है और आप नहीं चाहते कि वो उससे अलग हो जाए उसकी बातना माने हमेशा उससे उसके दिमाग से वो निकल जा है हमेशा के लिए एक दूसरे से वो अलग हो जाएं तो ये उपाय सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है पर आपको इसका इस्तमाल तभी करना है आपको बिल्कुल सोच लेना है कि आपसोच समझ के इसका इस्तमाल करना है अगर वो इस उपाये से आपने किसी दो लोगों को अलग कर सकत कर दिया तो वो इनसान हमेशे कले कभी जिन्दगी में बे एक दूसरे के पास नहीं भढ़केंगे एक दूसरे के बिलकुल अलग हो जाएंगे तो अब आपको करना क्या है आपको सिर्फ दो लोंग लेनी है इस उपाये की खास बात यह है इसमें आपको बिना समान के बिना पैसे खर्च किये बिना मंतर के आप इसको अपने घर पर बैठे आसानी से कर सकते हैं कि बहुत से लोगों का सवाल यह होता है कि कुछ ऐसा बताइए जिसमें हमें घर पर आसानी से पैसे खर्च ना करने पड़े और खुद हम इस उपाय को करें तो यह उपाय आप खुद कर सकते हैं बिना पैसे कर सकते हैं बिना मंतर के बिना पैसे खर्च के और घर पर बैठ कर आसानी से सुपाय को कर सकते हैं आपको करना क्या है तिर्फ आपको दो लोंग लेनी है दो आपको लोंग लेनी है सबसे पहले आपको ये बात ध्यान लखनी है इस तरीके से आपको दो लोग को इस तरीके से करना है सबसे पहले आपको उस इनसान का नाम लिखना है जिसको आप अलग करना चाहते हो जैसे उसका नाम है राधा राधा प्लस यहाँ उसकी मातजी का नाम आपको पूरा लिखना है मैंने सिर्फ मा लिखा है आपको समझानी की वज़े से अब आपको करना क्या है इस तरीके से लिखना है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ आप इस तरीके से लिखनोगे उसके बाद आपको इस तरीके से यहां पर पीच में आपको एक स्वास्तिक काफ को निसान बना लेना है इस तरीके से आपको अच्छे से बनाना है मैंने सिर्फ आपको इस्तमाल करके बता रहाँ उसके बाद यहाँ पर जैसे मैं लिख रहा हूं उसके इसी तरीके सा आपको लिखना है यहाँ स्टार्टिंग में और यहाँ लास्ट में लड़की का जिसको अलग करना सरादा लड़के का नाम है मनीश तो यहां आप मनीश प्लस मा का नाम इस तरीके से आपको लिखना है लिखने के बाद आपको इस तरीके से यह स्वास्तिक के निसान हम जब बनाते हैं जब हमें क्योंकि यह प्यार का प्रतिक माना जाता है अब हम इन दों के बीच में प्यार है एक दूसरे से अफेर में है तो अब हमें इनको अलग करना है तो हमें स्वास्तिक के जिसान को अलग करना पड़ेगा ताकि जो इनके बीच में प्यार है वो बिल्कुन खतम हो जाए और ये इक दूसरे से अलग हो जाए जब किसी के बीज में प्यार नहीं रहेगा तो वो एक दूसरे से हमेशा के लिए अलग हो जाएगा तो आपको इस तरीके से इसको अलग कर देना है देखिए अब देख रहे हैं इस तरीके से मैंने इनको अलग कर दिया जिसे कि आप देख रहे थे पहले उसके बाद इनको आपको फॉल्ड करना है इस तरीकित अच्छेका फॉल्ड कर दो ना फॉल्ड करने के बाद आपको मुठ्की में पकड़ना है और आपको बोलना है बातरूम जाकर टॉयलjट में राधा मनीज kernels राधा मनिस से अलग हो जाए, ऐसा तीन बार बोल करके, आप जिस बातरूम में आप जाओगे, उसमें आपको इसको फलश कर देना है, पानी बहा देना है, टॉलेट के अंदर इसको डाल करके, पानी बहा देना है, लॉंग अंदर होनी चाहिए, यह बात आपको दिहान रखन इसे तीन बार आपको बोलना है, और दूसरे टॉलेट के अंदर, अगर घर में एक घर में दूसरे दो टॉलेट है, तो उसमें भी कर सकते हैं, तो आपको क्या करना है, फिर दूसरे टॉलेट में इसको डालना है, टॉलेट के अंदर और इसको पानी बहा देना है, बस आप को इतना करना है वो इंसान हमेशा के लिए अगर दूर ना हो जाए तो मैं काम मैं बिल्कुल आपको बोल रहा हूं कि 100% में यह बता नहीं छोड़तूंगा क्योंकि यह उपाई आजमाई हुए हैं यह उपाई से काफ़ी 100% डेस्मक्स मिलता है आप इसको जरूर करके देखे बस आपसे एक छोटी सी गुजारी जिसमें हमारी चैनल को सब्सक्राइब नेकर सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं नमस्कार असलाओं पर